नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा Capital TV का खास शो 24 का रन विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज से नव वर्ष की शुरुआत हो चुकी है, पर ये वर्ष बेहद खास और ऐतिहासिक होने जा रहा है, क्योंकि ये नया साल नहीं राम वर्ष है। 550 साल का लंबा इंतजार खत्म हो रहा है और इसका असर ऐसा है कि साल की शुरुआत होते ही पूरे विपक्ष की बौखलाहट अब खुलकर सामने आ रही है। Congress के नेता उदित राज ने विवाद का नया चैप्टर खोला है। उदित राज ने कहा कि ram mandir से 500 साल बाद मनुवाद की वापसी हो रही है। तो वहीं पटना में आरजेडी की तरफ से पोस्टर लगाकर ये कहा जा रहा कि मंदिर मानसिक गुलामी का मार्ग है। बयान तो ऐसे ऐसे सामने आ रहे हैं जिसकी जितनी निंदा की जाए कम होगी, पर बयान घिनौना है तो इस पर चर्चा जरूर करेंगे। साथ ही आपको बताएंगे कि INDIA गठबंधन में Nitish Kumar के संयोजक बनाए जाने की चर्चा आखिर क्यों हो रही है। मेरे साथ चर्चा के लिए जुड़े हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद। ram mandir को लेकर इस तरह के बयान क्यों सामने आ रहे हैं?
देखिए, विपक्ष अपनी बर्बादी की तरफ चल नहीं, दौड़ रहा है। ये बताता है कि हिंदुस्तान का विपक्ष, हिंदुस्तान का जो पब्लिक ओपिनियन है, लोगों के मन में क्या बातें हो रही है, उससे कितना विमुख हो चुका है, कितना एलिनेटेड है। हर जगह लोग इस वक्त राम, अयोध्या, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के बारे में चर्चा हो रही है, हर घर में इसकी चर्चा हो रही है। लोग इस चीज की तैयारी में अभी से जुट गए हैं कि 22 तारीख को किस तरह से हम अपने घर में दीपावली मनाएंगे। लोग अपने इंपॉर्टेंट काम को छोड़ के 22 तारीख को परिवार के साथ उसको सेलिब्रेट करने का प्लान बना रहे हैं। और विपक्ष की मूर्खता का ये आलम है कि आप न सिर्फ उसमें विघ्न, भाई नहीं जाना था नहीं जाते, आप ये कह देते कि नहीं भाई बीजेपी कर रही है हम लोग नहीं जाएंगे, 2 मिनट के लिए लोग माफ कर देते, चलो भाई मुस्लिम वोट के लिए ये सब कर रहा है। आप अपशब्द कहेंगे, आप फूले के बयान को मिसकोट करके आप ये कहेंगे कि मंदिर पाखंड का केंद्र है, मंदिर में घंटा बजाने वाले मूर्ख हैं, बेवकूफ हैं। तुम कौन से अकलमंद हो? तुम्हारी अकलमंदी तो ये तो 2024 में नजर आएगी, लेकिन आप पब्लिक में रहते हो और पब्लिक क्या उसके दिमाग में चल रहा है इसका इल्म ही नहीं है। तुमको तो कहीं सड़क के किनारे दुकान खोल के बैठ के पान बेचना चाहिए।
लेकिन नेता हैं ये लोग, कोई जैम बना करके दिखा रहा है, बताइए। यहां भारतीय जनता पार्टी, आरएसएस, वीएचपी इतिहास का सबसे बड़ा जनसंपर्क कार्यक्रम की घोषणा उसने आज की है कि हर घर में जाकर के न्योता दिया जाएगा। ये ना ही आजादी के आंदोलन के दौरान इतना बड़ा कार्यक्रम को किसी ने उठाया, प्लान किया, और ना ही कभी इतिहास में इस तरीके से कोई भी ऐसा काम हुआ हो कि जहां घर घर जाकर के इस तरह की बड़ी प्लानिंग। तो ये तो खुद अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने में जुटे हुए, इनकी बात क्या करना है? कौन है ये उदित राज, कौन है ये चंद्रशेखर, ये आरजेडी और इस तरह के लोग? 2024 में जनता जो है इस तरह के उद्दंडता का सही सही जवाब देगी।
बिल्कुल। तो क्या सर, जैसे जैसे तारीख नजदीक आ रही है, विपक्ष की तरफ से इस दर, इस तरह के बयान देकर लोगों को भड़काने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, लोग अब भड़कने वाले नहीं हैं, लेकिन कहा जाता है जब फ्रस्ट्रेशन आदमी के अंदर हावी हो जाता है तो वो उलूल जुलूल हरकतें करता है, अपने विनाश को आमंत्रित करता है। ये जो इस तरह के बयान दिए जा रहे हैं, इनके एजेंडा के आधार पर है। शुरुआती दौर से अगर देखा जाए, Congress सहित ये जितनी रीजनल पार्टियां हैं जिसने आधार बनाया हिंदुओं की कुछ जातियां और मुसलमान, इन लोगों ने आधार क्या बनाया? हिंदुओं को जातियों में बांटो, यानी हिंदुओं के बीच बंटवारा करो, मुसलमानों को एकजुट करो, मुस्लिम वोट एक साथ गिरना चाहिए, यानी जहां पर भी हो मुसलमानों के अंदर एक डर पैदा करो भारतीय जनता पार्टी के प्रति कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में तो आपका अस्तित्व भी खत्म हो जाएगा, इस्लाम खतरे में आ जाएगी, इसलिए तुम एकजुट हो जाओ, टैक्टिकल वोटिंग करो जो मुसलमान करते हैं। अभी के विधानसभा चुनाव हो या फिर लोकसभा चुनाव हो, जितने स्टेट में हुआ ये टैक्टिकल वोटिंग करते हैं। और उसके बाद क्या करना पड़ेगा, हिंदू एकजुट हो गए तो फिर मुसलमानों की एकजुटता कहां रह पाएगी, उससे क्या फायदा होगा, ये 14, 15, 16% क्या कर पाएंगे। इसलिए इसको बांटो। तो मनुवाद की बात करो, भगवान श्री राम की जो प्राण प्रतिष्ठा की बात हो रही है, उसमें उदित राज जैसे तथाकथित दलित चिंतक नेता जो भारतीय जनता पार्टी में थे, सांसद भी बन गए, अब Congress में हैं, अब आगे कभी सांसद बन भी पाएंगे इसकी संभावना नहीं दिखती है। तो ये मनुवादी सोच, मनुवादी प्राण प्रतिष्ठा की बात कर रहे हैं ना कि मनु साढ़े पांच सौ साल बाद फिर मनुवादी सोच हावी हो गई है। भगवान श्री राम मनुवादी थे, ये जो मर्यादा पुरुषोत्तम, ये जिसके बारे में कहा जाता है कि राम राज्य एक आदर्श राज्य व्यवस्था, जिसकी बात ये सोच भी नहीं सकते, उसके 10-20 परसेंट अगर किसी शासन व्यवस्था में उस गुण को ट्रांसफर कर दिया जाए तो वो आदर्श बन जाएगा आधुनिक समय में।
जी जी।
उनको ये मनुवादी कह रहे हैं। दूसरी तरफ आरजेडी के वही आधार है कि अब तो कुछ लोगों को उससे भरमाओ भटकाओ, ताकि मंदिर की बात ऐसे करो, दलित ओबीसी वर्ग के कुछ जो लोग हैं वो मंदिर से नफरत करने लगे। आप बिल्कुल वही रुख अपना रहे हो कि जैसे एक मुस्लिम नेता बार-बार हिंदुओं की जातियों के बात करता है दुर्भावनाग्रस्त तरीके से, और मुसलमानों की जातियों की बात कभी नहीं करता, वही आधार इन लोगों की हो गई।
खैर, विपक्ष की तरफ से जो इस तरह के बयान आ रहे हैं उससे विपक्ष ही एक्सपोज्ड हो रहा है। लेकिन सर, आज एक खबर सामने आई कि Nitish Kumar को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाया जा सकता है। ये इस खबर में कितनी सच्चाई हो सकती है?
भाई सच्चाई इसमें एनालिसिस करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। अगर Nitish Kumar को संयोजक बनाने की घोषणा कर दी गई तब तो जेडीयू के दफ्तर में आज दीपावली होनी चाहिए थी, गुलाल चलने चाहिए थी, और ऊपर से तेजस्वी यादव को भी सेलिब्रेट करना चाहिए कि उसका रास्ता साफ हो गया। कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा है। मतलब Congress पार्टी उस कहते हैं कि सौ जूते भी खाएंगे और सौ प्याज भी खाएंगे। Congress पार्टी की वही हालत हो गई। पहले तो आपने बेइज्जत करके उनको ये किया, अब जब उन्होंने ऑलरेडी अपना प्लान तैयार कर लिया तो आप कह रहे हो कि भाई संयोजक बन जाओ। भाई बन जाओ नहीं, प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ Nitish Kumar को पीएम कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं किया गया तो वो इस गठबंधन में भी नहीं रहेंगे। इसकी पूरी तैयारी भी हो चुकी है। क्यों? क्योंकि केसी त्यागी आए, वो जेडीयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता है और एक दो लीडर पटना में, वो कह रहे हैं कि भाई इस तरह की खबर आ रही है, यही सवाल कि इस तरह की खबर आ रही है क्या, तो ये लोग कह रहे हैं बहुत लेट हो गया है। लेट हो गया मतलब कुछ और हमने सोच लिया है। तो क्या सोचा होगा? मतलब आप ये देखिए कि एक तरफ टिकट बंटवारे को लेकर के आपस में सब लोग एक दूसरे के ऊपर छींटा कसी नहीं, गाली गलौज कर रहे हैं। महाराष्ट्र हो, बंगाल हो, उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, हर जगह मामला फंसा हुआ है। और ऊपर से Nitish Kumar ने दिल्ली में आकर के एक ऐसा पैतरा फेंका कि Congress पार्टी चारों खाने चित और आ गया है वहां से लेख भी आ गया गार्डियन का कि आएंगे मोदी ही, तो अब राहुल गांधी सही काम कर रहे हैं। He is spending time with her, with mother, और वो बना रहे हैं जैम आजकल। तो परिवार को समय देना चाहिए और मम्मी बहुत खुश हो जाए, मम्मी के साथ समय बीत जाए तो उनको फिर ध्यान वगैरह करने के लिए थाईलैंड जाएं, इटली जाएं, लंदन जाएं, इस तरह का कार्यक्रम करना चाहिए, गुड टाइम, क्योंकि हो गया खेल खत्म। ये ram mandir में जिस तरीके से मोबिलाइजेशन हो रहा है, जिस तरीके से ये संगठन आउटरीच कर रही है, इसका जवाब न Congress के पास है और ना ही किसी विपक्ष के नेता के पास।
खैर फिर भी सर, अगर ये मान लिया जाए कि Nitish की डिमांड को Congress पार्टी अगर मान भी लेती है तो क्या बाकी के नेता शांत बैठेंगे?
देखिए, शांत तो नहीं बैठेंगे, इसलिए बात नहीं मानी गई और Congress खुद भी नहीं चाहेगी संयोजक जैसे पद देना।
हम्म, अगर बनाना था तो पहले क्यों नहीं बना दिया?
बनाना होता तो इतनी मीटिंग्स हो रही है, तीन तीन चार चार मीटिंग हो गई, बैठकों का दौर चला। शुरुआती दौर से ही Nitish Kumar पटना में ही सोच रहे थे कुछ घोषणा हो मेरे लिए भी, संयोजक तो नहीं बनाया। कन्वेनर क्या मतलब कोऑर्डिनेशन कमेटी बना दी गई, सारे पार्टी के लोग आ जाओ, आपस में चर्चा करो, सीट शेयरिंग पर चर्चा करो, कन्वेनर की क्या जरूरत है। पहले ही ये डिक्लेयर कर दिया गया है, लेकिन Nitish Kumar अपनी अलग स्ट्रेटजी अपना रहे हैं और जैसा लग रहा है कि Nitish Kumar और भारतीय जनता पार्टी, वहां पर दोनों पार्टियों के alliance की बात की जा रही है। हो सकता है alliance न भी हो, तभी भी अगर 2014 का माहौल देखें तो Nitish Kumar एनडीए में शामिल ना हो, सीट शेयरिंग के मुद्दे पर अंदर से महागठबंधन के बीच घमासान शुरू हो जाए, Nitish Kumar कहें हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, Lalu Yadav अपने सारे ये सहयोगियों के साथ, माले, सीपीएम, सीपीआई और उसके साथ ये Congress के साथ मिलकर चुनाव लड़े, क्या असर होगा? 2014 में यही हुआ और लालू साफ हो गए, Congress साफ हो गई, Nitish Kumar अलग, भारतीय जनता पार्टी अलग चुनाव लड़े बस। ये हो सकता है कि यह स्ट्रेटजी दिमाग में होगा कि हम यही बात करेंगे, ना हम तुम्हारे तरफ ना इनके तरफ। अगर भाजपा हमारे अपने साथ नहीं ले रही है कोई बात नहीं, हम अकेले लड़ेंगे चुनाव, फिर तो Congress राजद की हालत खराब हो जाएगी। 2014 में अकेले भारतीय जनता पार्टी 40 में से 38 सीटें लाएगी। तो ये स्थितियां वहां पैदा करने के लिए Nitish ने एक दाव चला है। पूरा विपक्ष और खासकर Congress राजद के अंदर घमासान इस बात को लेकर है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो ram mandir को लेकर विपक्ष की बौखलाहट अब खुलकर सामने आ रही है। वहीं INDIA गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर भी बवाल मचा है। साथ ही Nitish Kumar के संयोजक बनाए जाने की भी चर्चा हो रही है। पर यह विवाद ऐसा है कि एक को मनाओ तो चार नाराज हो जाए।
जो मान जाए, जो मानने को तैयार हो जाए, वो अपनी शर्त ऐसी रख देता है जिससे कोई दूसरा नाराज हो जाता है। तो मान मनव्वल गाली गलौज विपक्ष में जोरों शोरों से जारी है, जिसका अंत तो होता नजर नहीं आ रहा है। आप अपनी राय कमेंट कर लेके देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।